दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने चैनल Bindass Khabray में, जहां हम लेकर आते हैं आपके लिए देश दुनिया की ताजा बड़ी खबरें। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें, जिससे कि जरूरी खबरें और महत्वपूर्ण जानकारियां आपसे मिस ना हो जाएं। और दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं आज की पहली और बड़ी खबर की तरफ। और आपको बता दें कि राहुल का केंद्र पर निशाना, कहा कि मोदी जी चला रहे हैं सरकारी कंपनी बेचो मुहिम। दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी लगातार ही केंद्र सरकार की नीतियों की आलोचना करते रहते हैं। वे जीडीपी, अर्थव्यवस्था और कोरोना वायरस को लेकर सरकार पर निशाना साधते रहते हैं। अब मंगलवार को एक बार फिर से उन्होंने मोदी सरकार पर हमला किया है। कांग्रेस नेता ने कहा कि एलआईसी को बेचना मोदी सरकार का एक और शर्मनाक प्रयास है। दोस्तों, आपको बता दें कि राहुल गांधी ने ट्वीट करके कहा कि मोदी जी सरकारी कंपनी बेचो मुहिम चला रहे हैं। खुद की बनाई आर्थिक बेहाली की भरपाई के लिए देश की संपत्ति को थोड़ा थोड़ा करके बेचा जा रहा है। जनता के भविष्य और भरोसे को ताक पर रखकर एलआईसी को बेचना मोदी सरकार का एक और शर्मनाक प्रयास है। अपने ट्वीट के साथ उन्होंने एक खबर को भी साझा किया, जिसमें कहा गया कि केंद्र सरकार एलआईसी में 25 प्रतिशत की हिस्सेदारी बेचेगी। दोस्तों, आगे बढ़ें उससे पहले वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और ऐसी खबरों को अपने मोबाइल पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। और आपको बता दें कि नौकरी पेशा ध्यान दे, आपके पीएफ के पैसे पर हो सकता है बड़ा फैसला। दोस्तों, आपको बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी कि ईपीएफओ की बुधवार को अहम बैठक होने वाली है। इस बैठक में ब्याज दर तय करने के मुद्दे पर चर्चा हो सकती है। दरअसल कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि ईपीएफ पर वर्ष 2019-20 के लिए 8.5 प्रतिशत ब्याज तय किया गया था, लेकिन अभी तक उसे नोटिफाई नहीं किया गया है। ऐसे में ब्याज दर तय करने में हुई देरी के मुद्दे को उठाया जा सकता है और उम्मीद की जा सकती है कि ब्याज दर पर मुहर लग सकती है। ईपीएफओ के सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज ने 5 मार्च की बैठक में ईपीएफ पर 2019-20 के लिए ब्याज दर 8.5 फीसदी रखने की सिफारिश की थी। ये पिछले वित्त वर्ष के मुकाबले जीरो दशमलव एक पांच फीसदी कम है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि बोर्ड के एक सदस्य के मुताबिक हम ब्याज दर के अनुमोदन में विलंब का मुद्दा इस बैठक में उठाएंगे। सीबीटी इस बारे में निर्णय मार्च में ही कर चुका है। ये मुद्दा 9 सितंबर की बैठक की कार्यसूची में शामिल नहीं है, लेकिन हम इसे उठा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि कर्मचारी भविष्य निधि यानी कि ईपीएफ के दायरे में आने वाले कर्मचारियों की बेसिक सैलरी और महंगाई भत्ते का 12% पीएफ में जाता है। इतना योगदान कंपनी की तरफ से भी किया जाता है। हालांकि कंपनी का हिस्सा दो हिस्सों में बंट जाता है। इसमें से आठ दशमलव तीन तीन फीसदी ईपीएस में जाता है और बाकी का हिस्सा पीएफ खाते में जाता है। और दोस्तों, इसी के साथ बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। और आपको बता दें कि कोरोना वैक्सीन के बारे में गुड न्यूज, कोवैक्सीन के दूसरे दौर के ट्रायल को मिली मंजूरी। उम्मीद की जा रही है कि भारत में जल्द ही लोगों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन मुहैया होगी। यहाँ कई कंपनियों की दवा का ट्रायल तेजी से हो रहा है। इसमें अच्छी खबर यह है कि भारत बायोटेक की वैक्सीन को दूसरे दौर के इंसानों पर ट्रायल की अनुमति मिल गई है। आज मंगलवार से इसका ट्रायल शुरू भी हो रहा है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि रोहतक पीजीआई के vice chancellor doctor OP Kalra ने मीडिया को बताया कि उन्हें भारत बायोटेक से उनकी वैक्सीन के दूसरे राउंड का ट्रायल शुरू करने की अनुमति मिली है। उन्होंने बताया कि उनके पास ट्रायल के लिए 12 साल से लेकर पैंसठ साल तक के 300 स्वयंसेवक हैं। इसमें से 15 लोगों की स्क्रीनिंग पूरी हो चुकी है। दोस्तों, यहाँ पर आपको बता दें कि डॉक्टर कालरा ने बताया कि जैसी ही वैक्सीन उन्हें मिलेगी वे स्वयंसेवकों पर इसका ट्रायल शुरू कर देंगे। उन्होंने बताया कि वैक्सीन का पहले चरण का ट्रायल पूरी तरह से कामयाब रहा। देश में तीन लोगों पर इसका ट्रायल किया गया था। अभी तक ये वैक्सीन पूरी तरह से सुरक्षित है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट सामने नहीं आया है। इसका पहले चरण का ट्रायल जुलाई के आखिरी सप्ताह में पूरा हुआ था। दोस्तों, जिस तरीके से महामारी फिर से तेजी से बढ़ने लगी है, ऐसे में अब एक उम्मीद वैक्सीन पर ही है। इस पूरी खबर पर आप क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताएं। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि इंडियन ओवरसीज बैंक और बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने घटाई एमसीएलआर रेट, कर्ज लेना होगा सस्ता। दोस्तों आपको बता दें कि सरकारी क्षेत्र के दो बैंकों, बैंक ऑफ महाराष्ट्र और इंडियन ओवरसीज बैंक ने कर्ज के लिए अपनी एमसीएलआर जीरो दशमलव एक जीरो फीसदी तक कम कर दी है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र के अनुसार उसने एक साल और छह माह के कर्ज पर एमसीएलआर क्रमशः सात दशमलव चार जीरो फीसदी से घटाकर सात दशमलव तीन जीरो फीसदी और सात दशमलव तीन जीरो फीसदी से सात दशमलव दो पांच फीसदी कर दिया है। बैंक की नई दरें सोमवार से लागू हैं। दोस्तों आपको बता दें कि बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने एक दिन के लिए, एक माह और तीन माह के कर्ज के लिए एमसीएलआर में बदलाव किया है। ये क्रमशः छह दशमलव आठ जीरो फीसदी, सात फीसदी और सात दशमलव दो जीरो फीसदी किया है। वहीं इंडियन ओवरसीज बैंक ने शेयर बाजार को बताया है कि उसने सभी अवधि के कर्जों के लिए एमसीएलआर जीरो दशमलव एक जीरो फीसदी तक कम कर दिया है। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि लद्दाख में दस दिन में चीन की चौथी साजिश फेल, आधी रात को फिर भारतीय जवानों ने खदेड़ा। लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी कि एलएसी पर तनाव चरम पर है और बीती रात भारतीय और चीनी सेना के बीच गोलीबारी भी हुई है। लगातार फेल हो रही साजिश से चीन बुरी तरह से बौखला गया है। काला टॉप और हेलमेट टॉप को अपने नियंत्रण में लेने के लिए चीनी सैनिक हर तरह का षड्यंत्र रच रहे हैं, लेकिन भारतीय सेना पहले ही उनके मंसूबों को भांप कर फेल कर देती है। चीनी सैनिक किसी भी कीमत पर इन दोनों चोटियों पर नियंत्रण हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। लद्दाख में बीते दस दिनों में चीन की चौथी साजिश को हमारे वीरों ने नाकाम कर दिया है। सोमवार की आधी रात को एक बार फिर भारतीय सेना ने चीन के जवानों को खदेड़ दिया। कब्जे की नीयत से आए चीनी सैनिकों के गोलाबारी करने के बावजूद जवाबी कार्रवाई के तहत भारतीय सेना के जवानों ने वार्निंग शॉट्स फायर किए और उन्हें पीछे धकेल दिया। दोस्तों आपको बता दें कि इससे पहले भारतीय जवानों ने चीनी सैनिकों को सबक सिखाते हुए एलएसी पर उनसे ब्लैक टॉप और हेलमेट टॉप पोस्ट को अपने नियंत्रण में ले लिया था, जिस पर कब्जा करने के मकसद से उनतीस अगस्त की रात को चीनी सैनिकों ने भारतीय सीमा में घुसपैठ करने की कोशिश की थी। इससे पहले तक ब्लैक टॉप पोस्ट पर किसी भी देश का कब्जा नहीं हुआ करता था। चीन इसी चोटी पर कब्जा करने की फिराक में था, जिसे भारतीय जाबाजों ने नाकाम कर दिया। भारतीय सेना ने ब्लैक टॉप पोस्ट से न केवल चीनी सैनिकों को खदेड़ा, बल्कि उस इलाके में लगे चीनी कैमरों और सर्विलांस उपकरणों को भी हटा दिया। और दोस्तों इसी के साथ बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि पंजाब के शहरी क्षेत्रों में लॉकडाउन में बड़ी छूट, संक्रमित मरीजों को मिलेगी नकद सहायता। दोस्तों आपको बता दें कि पंजाब सरकार ने आज महामारी को लेकर शहरों में जारी प्रतिबंधों पर नई छूट का ऐलान कर दिया है। इसके साथ ही सरकार ने कोरोना से संक्रमित मरीजों के लिए नकद सहायता देने की घोषणा भी कर दी है। सरकार के ऐलान के मुताबिक शहरी क्षेत्रों में गैर जरूरी सेवाओं की दुकानों, होटल और रेस्टोरेंट अब रात नौ बजे तक खुल सकेंगे। वहीं अब होटल और रेस्टोरेंट सातों दिन खोले जा सकेंगे। हालांकि गैर जरूरी सेवाओं की दुकानें रविवार को बंद रहेंगी। इससे पहले गैर जरूरी सेवाओं की दुकानें शनिवार को भी बंद रहती थी। अब शहरों और कस्बों में रात का कर्फ्यू साढ़े नौ बजे से लेकर सुबह पांच बजे तक जारी रहेगा। इसके साथ ही प्रदेश सरकार ने निर्माण क्षेत्र में ऐसे मजदूरों को पंद्रह सौ रुपए की राहत देने का ऐलान किया है जो कोरोना से संक्रमित पाए गए हैं या फिर जिनके परिवार वाला कोरोना से संक्रमित है, उन्हें क्वारंटीन भी किया जाएगा।
और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि रूस में आम लोगों को दिया गया पहला टीका, इसी महीने भारत को मिलेगी कोरोना वैक्सीन। कोरोना संकट से जूझ रही दुनिया को जल्द ही वैक्सीन का सहारा मिल सकता है। रूस ने अपने यहाँ बनी कोरोना वैक्सीन के पहले बैच को आम जनता के लिए लॉन्च कर दिया है। रूस के स्वास्थ्य मंत्रालय ने इस बात की जानकारी दी है। रूसी एजेंसी ने बताया कि शुरुआती दौर में इस वैक्सीन के अच्छे परिणाम दिखाई दे रहे हैं और इस बीच रूस ने साफ कर दिया है कि अब रूस में तैयार ये वैक्सीन भारत सहित दुनिया के पांच देशों में क्लिनिकल ट्रायल के लिए भेजी जाएगी। ये ट्रायल इसी महीने से शुरू होगा। दोस्तों आपको बता दें कि रूसी स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक बयान जारी करके कहा कि कोरोना वायरस से सुरक्षा देने के लिए तैयार की गई स्पुतनिक फाइव वैक्सीन ने लैब में सभी जरूरी टेस्ट पास कर लिए हैं। इसके पहले बैच को आम जनता के लिए जारी कर दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि भारत रूस की कोरोना वैक्सीन का गंभीरता से अध्ययन कर रहा है। भारत में रूस के राजदूत ने कहा कि रूस विभिन्न स्तर पर वैक्सीन को लेकर भारत के संपर्क में है। रूस ने भारत के साथ वैक्सीन को लेकर सहयोग के तरीके साझा किए हैं। फिलहाल भारत इस वैक्सीन के इस्तेमाल को लेकर अध्ययन कर रहा है। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि भारत की रक्षा रफ्तार को दुनिया करेगी नमस्कार। हाइपरसोनिक मिसाइल तकनीक के क्षेत्र में बड़ी छलांग। दोस्तों आपको बता दें कि हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी डिमॉन्स्ट्रेटर व्हीकल के सफल परीक्षण ने भारतीय रक्षा प्रणाली को ऐसी रफ्तार प्रदान कर दी है जिसकी बराबरी दुनिया के महज तीन देश ही कर सकते हैं। अमेरिका, रूस और चीन के बाद अपने दम पर हाइपरसोनिक तकनीक विकसित करके भारत ने आधुनिक रक्षा प्रणाली के क्षेत्र में बड़ी छलांग लगाई है। Hypersonic technology demonstrator vehicle scramjet aircraft या फिर इंजन है जो अपने साथ लॉन्ग रेंज और हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलों को ले जा सकता है। इसकी रफ्तार ध्वनि से छह गुना ज्यादा होती है, यानी ये दुनिया के किसी भी कोने में स्थित अपने दुश्मन के ठिकानों को महज कुछ ही देर में निशाना बना सकता है। इसकी रफ्तार इतनी तेज होती है कि दुश्मन को इसे इंटरसेप्ट करने और कार्रवाई का मौका नहीं मिलता। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि चीन की सिनोवैक वैक्सीन ट्रायल में सुरक्षित, लेकिन बुजुर्गों पर कम असरदार। वैक्सीन ट्रायल पर कई देशों को भरोसा है कि उनकी वैक्सीन कोरोना वायरस पर कारगर असर दिखाएगी। रूस के बाद अब चीन भी अपनी वैक्सीन के बारे में खुलकर दावा करने लगा है। चीन की सिनोवैक बायोटेक कंपनी ने अपनी वैक्सीन के मिड स्टेज ट्रायल के शुरुआती नतीजे जारी कर दिए हैं। कंपनी का कहना है कि ये वैक्सीन बुजुर्गों पर सुरक्षित साबित हुई है। हालाँकि सिनोवैक बायोटेक की तरफ से इस बात पर भी चिंता जताई गई है कि ये वैक्सीन युवाओं की तुलना में बुजुर्गों के इम्यून रिस्पॉन्स पर थोड़ा कम असर दिखाती है। बुजुर्गों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है। ऐसे में स्वास्थ्य अधिकारियों को इस बात की आशंका है कि ये प्रायोगिक वैक्सीन उन्हें पूरी तरह से सुरक्षा दे पाएगी या नहीं। दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि सिनोवैक कंपनी के मीडिया प्रभारी ने राइटर्स को बताया कि वैक्सीन के पहले और दूसरे चरण के ट्रायल में किसी भी तरह के गंभीर दुष्प्रभाव नहीं देखे गए। इस वैक्सीन के पहले और दूसरे चरण के ट्रायल संयुक्त रूप से मई के महीने में शुरू हुए थे, जिसमें कम से कम 60 साल तक के 421 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया था। इस ट्रायल के पूरे नतीजे अभी तक कहीं प्रकाशित नहीं हुए हैं। सिनोवैक बायोटेक की वैक्सीन कोरोनावैक इन वॉलंटियर्स के तीन समूहों में दी गई। एक समूह को वैक्सीन की दो कम डोज दी गई और दूसरे समूह को थोड़ी ज्यादा, जबकि तीसरे को सबसे ज़्यादा डोज दी गई। इनमें से 90 फ़ीसदी से ज़्यादा लोगों में एंटीबॉडी का स्तर बढ़ा हुआ पाया गया। हालाँकि युवाओं की तुलना में एंटीबॉडी का ये स्तर बुज़ुर्गों में कम पाया गया। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ़ और आपको बता दें कि पीएम किसान सम्मान निधि स्कीम में हुआ करोड़ों का घोटाला, गैर किसानों ने भी लिया फ़ायदा, सोलह हुए गिरफ़्तार। दोस्तों आपको बता दें कि किसानों को हर साल छह हज़ार रुपए की गारंटी देने वाली स्कीम पीएम किसान सम्मान निधि योजना में बड़ा घोटाला सामने आया है। तमिलनाडु में करोड़ों रुपए के फ्रॉड के केस में सोलह लोगों को अरेस्ट किया गया है। मामले की जाँच सीबीसीआईडी द्वारा की जा रही है। अब तक सीबीसीआईडी ने 16 लोगों को गिरफ़्तार किया है। पूछताछ में सामने आया है कि लगभग चालीस हज़ार अपात्र लोग गलत जानकारी देकर प्रधानमंत्री किसान स्कीम से वार्षिक छह हज़ार रुपए का लाभ उठा रहे थे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत तीन किस्तों में किसानों को सालाना ये मदद दी जाती है। दोस्तों, आपको बता दें कि दरअसल ये फ्रॉड लगभग एक साल पहले सामने आया था। इसके बाद इस मामले में जाँच के आदेश दिए गए। एक अधिकारी ने बताया कि फर्जी लाभार्थियों के खाते में करीबन 10 करोड़ रुपए की रकम ट्रांसफ़र हुई थी, जिसमें से 1.5 करोड़ रुपए वापस सरकार के खाते में भेज दिए गए हैं। दोस्तों, यहाँ आपको बता दें कि फ्रॉड मामले में कार्रवाई करते हुए कृषि विभाग में स्थायी कर्मचारी के राजा को भी फ्रॉड में भागीदारी के आरोप के कारण सस्पेंड कर दिया गया है। दोस्तों, अगर आप भी इस तरीके का लाभ ले रहे हैं और गलत तरीके से ले रहे हैं तो सावधान हो जाइए और इस पूरी खबर पर आप अपनी राय ज़रूर बताएँ। और इसी के साथ दोस्तों, बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ़ और आपको बता दें कि मनोज सिन्हा ने कहा कि कश्मीरी पंडितों की वापसी सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकता। दोस्तों, आपको बता दें कि उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर में घर बार छोड़कर विस्थापित हुए कश्मीरी पंडितों को घाटी में सम्मानजनक वापसी का भरोसा दिया है। उन्होंने कहा कि विस्थापितों को कश्मीर में सम्मानजनक वापसी और प्रदेश के हर वर्ग के अधिकारों का संरक्षण प्रदेश प्रशासन की पहली और सर्वोच्च प्राथमिकता है। उन्होंने कहा कि खोखले नारों का समय बीत चुका है, अब नारों को हकीकत में बदलने का समय है। दोस्तों, आपको बता दें कि उन्होंने कहा कि मैं खोखले नारों में यकीन नहीं रखता, मैं सिर्फ़ लोगों की समस्याओं और उनके मुद्दों को व्यवहारिता के आधार पर हल करने में यकीन रखता हूँ। उन्होंने कहा कि वह खुद विभिन्न इलाकों का दौरा करके आम लोगों की समस्याओं का जायजा ले रहे हैं। लोगों की विकास कार्यों की हकीकत और लोगों की समस्याओं को सुनने के लिए मनोज सिन्हा खुद ही उनके दरवाजे तक पहुँच रहे हैं। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ़। आपको बता दें कि बिहार चुनाव के मद्देनजर जमकर गरजे नीतीश, राजद के 15 साल पर भारी राजग के 15 साल। बिहार विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार अभियान की शुरुआत करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सोमवार को उनकी सरकार के पिछले 15 साल के विकास कार्य का उल्लेख किया। इसके साथ ही उन्होंने पार्टी कार्यकर्ताओं से नई पीढ़ी को राजग तथा राजद के शासन के बीच अंतर बताने को कहा। जदयू अध्यक्ष ने राजद अध्यक्ष लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव से अलग रह रही उनकी पत्नी और पूर्व मंत्री चंद्रिका राय की बेटी ऐश्वर्या राय का मुद्दा उठाया। आपको बता दें कि तेज प्रताप यादव और ऐश्वर्या के दाम्पत्य विवाद पर पटना की एक अदालत में मामला विचाराधीन है। दोस्तों, आपको बता दें कि नीतीश कुमार निश्चय संवाद नाम से जदयू की एक डिजिटल रैली को संबोधित कर रहे थे। इसका सीधा प्रसारण यहाँ की पार्टी कार्यालय स्थित कर्पूरी ठाकुर सभागार से जेडीयू पार्टी के चैनल के माध्यम से किया गया। फेसबुक, ट्विटर और टीवी चैनलों पर भी रैली का प्रसारण किया गया। और इसी के साथ दोस्तों, बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ़ और आपको बता दें कि संसद के मानसून सत्र से पहले कांग्रेस संसदीय रणनीति समूह की बैठक आज। दोस्तों, आपको बता दें कि कांग्रेस के संसदीय रणनीति समूह की मंगलवार को वर्चुअल मीटिंग होगी। इसकी अध्यक्षता पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी करेंगी।
सूत्रों के मुताबिक संसद के मानसून सत्र में मोदी सरकार के खिलाफ किन मुद्दों पर मोर्चा खोला जाएगा, इसको लेकर पार्टी की आज होने वाली बैठक में मंथन का आधार होगा। कांग्रेस ने कोरोना, इकोनॉमी और चीन के साथ झड़प के मुद्दे पर सरकार को आड़े हाथों लेने का फैसला किया है। दोस्तों, आपको बता दें कि संसद में मोदी सरकार के खिलाफ मुद्दों को उठाने के साथ साथ इससे पहले कांग्रेस कमेटी की बैठक पर भी नजरें रहेंगी। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले कांग्रेस में सुधार के मुद्दे पर तेईस नेताओं ने पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को पत्र लिखा था। इन तेईस नेताओं ने पार्टी के वरिष्ठ नेता गुलाम नबी आजाद और आनंद शर्मा भी शामिल थे। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि राष्ट्रपति ट्रंप ने बिडेन को बेवकूफ कहा, कोरोना वायरस वैक्सीन पर नागरिकों को कर रहे गुमराह। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में आरोप प्रत्यारोप का दौर तेज हो गया है। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव प्रचार के दौरान एक बार फिर से कोरोना वायरस और वैक्सीन पर विपक्ष ने राष्ट्रपति पर हमला बोला है। कोरोना वायरस वैक्सीन पर मचे घमासान पर अमेरिकी राष्ट्रपति और रिपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने डेमोक्रेटिक पार्टी के उम्मीदवार जो बिडेन और उपराष्ट्रपति पद की प्रत्याशी कमला हैरिस पर एक साथ निशाना साधा। इस क्रम में उन्होंने बिडेन को बेवकूफ कहा। ट्रंप ने कहा कि कोरोना वायरस वैक्सीन पर गुमराह करने वाले बयान के लिए बिडेन और कमला को अमेरिकी जनता के समक्ष सार्वजनिक रूप से माफी मांगनी चाहिए। राष्ट्रपति ट्रंप ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा कि डेमोक्रेटिक उम्मीदवार बिडेन चीनी वायरस के आगे देश को आत्मसमर्पण करना चाहते हैं। बिडेन की योजना पूरी अमेरिकी अर्थव्यवस्था को बंद करने की है। ट्रंप ने कहा कि वह अमेरिकी अर्थव्यवस्था को चौपट करना चाहते हैं। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते आगे और आपको बता दें कि चीन से तनाव को लेकर एस जयशंकर ने कहा कि एलएसी पर स्थिति बेहद नाजुक। दोस्तों आपको बता दें कि भारत और चीन की सीमा पर तनाव एक बार फिर से चरम पर पहुँच गया है। चीन ने कहा कि सोमवार की रात को एलएसी पर फायरिंग हुई है। 15 जून को गलवान घाटी में हुए संघर्ष के बाद से दोनों देशों के बीच हालात सामान्य करने के लिए वार्ता चल रही है, लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकल पाया है। इस घटनाक्रमों के बीच विदेश मंत्री एस जयशंकर रूस का दौरा करने वाले हैं, जहाँ सीमा विवाद को लेकर वह चीन के विदेश मंत्री से मुलाकात कर सकते हैं। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने सोमवार को कहा कि एलएसी पर स्थिति बेहद ही नाजुक है। दोस्तों आपको बता दें कि विदेश मंत्री जयशंकर ने माना कि एलएसी पर मौजूदा हालात बेहद ही गंभीर हैं और दोनों देशों के बीच राजनीतिक स्तर पर बेहद गंभीर और गहरी बातचीत की जरूरत है। जयशंकर ने कहा कि द्विपक्षीय वार्ता में सरहद के हालात से अलग हटकर दोनों देशों के बीच रिश्तों को नहीं देखा जा सकता। आपको बता दें कि जयशंकर शंघाई सहयोग संगठन की विदेश मंत्रियों की स्तर की बैठक में शामिल होने के लिए रूस के दौरे पर जा रहे हैं और ये दौरा नौ सितंबर से ग्यारह सितंबर के बीच होगा। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते अगली बड़ी खबर की तरफ और आपको बता दें कि पिता के नक्शे कदम पर चिराग पासवान बिहार चुनाव में 15 साल पुराने फार्मूले पर काम। दोस्तों आपको बता दें कि बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर गठबंधन के हर रोज नए समीकरण बन रहे हैं। महागठबंधन से जीतन राम मांझी अलग होकर नीतीश कुमार के नेतृत्व वाले एनडीए में शामिल हो गए हैं, जिसके चलते एलजेपी प्रमुख चिराग पासवान चिंतित हैं। ऐसे में चिराग पासवान अपने पिता रामविलास पासवान के नक्शे कदम पर चलते नजर आ रहे हैं। एलजेपी बिहार में 15 साल पुराने सियासी फार्मूले के तहत चुनावी मैदान में उतरने की रणनीति बना रही है। दोस्तों आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को लेकर जिस तरह से एलजेपी प्रमुख चिराग पासवान ने तेवर सख्त कर लिया है, इसे साफ जाहिर है कि चिराग आगामी चुनाव में नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव नहीं लड़ना चाहेंगे। ऐसे में माना यह जा रहा है कि चिराग अपने पिता के पंद्रह साल पुराने राजनीतिक फार्मूले के तौर पर अपने कदम आगे बढ़ा सकते हैं। दो पाँच का फार्मूला ऐसा है कि जिसके तहत एलजेपी केंद्र में बीजेपी के नेतृत्व वाली एनडीए का हिस्सा भी बनी रहे और बिहार में उससे अलग होकर चुनावी किस्मत भी आजमा ले। और इसी के साथ दोस्तों बढ़ते आगे और जानते हैं मौसम के ताजा हाल को। आपको बता दें कि पिछले 24 घंटों के दौरान देश के कई हिस्सों में मानसून सक्रिय रहा। केरल के अधिकांश भागों, पूर्वी राजस्थान और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों तथा महाराष्ट्र में मध्यम से भारी मानसून की बारिश दर्ज की गई। वहीं मेघालय में भी भारी बारिश देखने को मिली। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, जम्मू कश्मीर के कुछ इलाकों में मध्यम और एक दो जगहों पर भारी बारिश हुई। वहीं राजस्थान के शेष भागों, हरियाणा, पंजाब और दिल्ली समेत उत्तर पश्चिमी भारत में बाकी इलाकों में भी कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। वहीं दोस्तों आपको बता दें कि अगले 24 घंटों के दौरान केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु के आंतरिक क्षेत्रों, दक्षिणी मध्य महाराष्ट्र, दक्षिणी कोंकण गोवा और मराठवाड़ा तथा पूर्वोत्तर भारत के राज्यों में भी मध्यम से भारी मानसून की बारिश हो सकती है। छत्तीसगढ़, उड़ीसा, बिहार, झारखंड, पूर्वी उत्तर प्रदेश, पूर्वी राजस्थान, गुजरात के सौराष्ट्र और पूर्वी क्षेत्रों तथा उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश में कहीं कहीं गरज के साथ हल्के बौछारें भी गिर सकती हैं। वहीं दिल्ली, एनसीआर समेत देश के बाकी हिस्सों में मानसून की सुस्ती और तापमान में वृद्धि देखने को मिलेगी। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें और ऐसी खबरों को अपने मोबाइल पर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें।